मुझे एक कमेंट आया है मिस दिव्या पांडे जी का, ये यूपी में रहती हैं। इन्होंने लिखा है, सर मेरी उम्र 23 साल है, मैं एक बैंक के डीएसए में टेली मार्केटिंग का जॉब करती हूं, मेरी सैलरी पंद्रह हजार रुपया है, लेकिन इस सैलरी को पाने के लिए मुझे हर महीने एक बहुत ही ज्यादा मुश्किल टारगेट अचीव करना ही होता है, तभी मुझे सैलरी मिलती है, नहीं तो मेरे पैसे कट जाते हैं। और पूरी कोशिश करने के बावजूद भी मुझे इससे अच्छी नौकरी मिल ही नहीं पा रही है। मेरे ऊपर घर की पूरी जिम्मेदारी है, मेरे पिताजी बीमार रहते हैं, कुछ करते नहीं हैं, मेरी दो छोटी बहनें हैं जो स्कूल में पढ़ती हैं। मेरे लिए अब घर का खर्चा चलाना भी मुश्किल होता जा रहा है, जिसके कारण मुझे बहुत ज्यादा टेंशन रहती हैं और मैं बहुत परेशान रहती हूं। सर मुझे कोई पार्ट टाइम कमाई का ऐसा तरीका बताइए जो मैं बहुत ही कम समय में कर पाऊं, क्योंकि मेरे पास समय तो होता ही नहीं है। दिव्या जी, मैं एक रिक्रूटर हूं और बहुत अच्छी तरह से जानता हूं कि टेली मार्केटिंग की जॉब मेरे हिसाब से दुनिया की सबसे मुश्किल जॉब है। किसी को कन्विंस करना फोन के ऊपर कि भैया हमसे कोई प्रोडक्ट्स या सर्विसेज खरीद लीजिए, इसके लिए बहुत ज्यादा दिमाग चाहिए, एनर्जी चाहिए। तो डेफिनेटली अगर आप ये काम सफलतापूर्वक कर रही हैं तो आप में कैपेबिलिटीज तो हैं। जिंदगी में मुश्किलें और टेंशन्स तो सभी को रहती हैं। दुनिया के सबसे अमीर लोग जैसे बिल गेट्स और अंबानी को भी बहुत ज्यादा टेंशन्स होती हैं। मुझे भी बहुत टेंशन्स रहती हैं और मैं भी काफी स्ट्रेस में रहता हूं काम के कारण। मैंने अपनी टेंशन और स्ट्रेस को कम करने का एक सोल्यूशन निकाला है, मैं आपसे शेयर करता हूं। मुझे जब भी टेंशन या स्ट्रेस फील होती है तो मैं लंबी लंबी सांस लेता हूं और अपने पेट से सांस लेता हूं, देखिए ऐसे। और ऐसा कुछ समय तक करने के बाद मैं काफी रिलीव्ड फील करता हूं, टेंशन फ्री फील करता हूं और कुछ ही मिनटों में मैं काफी बेहतर फील करने लगता हूं। देखिए, मानव सभ्यता में सन 2020 सबसे मुश्किल साल रहा है। पूरी दुनिया की इकोनॉमी का लेखा जोखा रखने वाली एक अंतर्राष्ट्रीय संस्था है जिसका नाम है आईएमएफ। उसने कहा है इसी साल सन 2021 में भारत की जीडीपी ग्रोथ 11 से 12 परसेंट रहेगी, जो दुनिया में सबसे ज्यादा होगी, जो एक रिकॉर्ड होगा। और इसी कारण से इस बात की पूरी उम्मीद है कि जल्दी ही बहुत अच्छी अच्छी और बहुत सारी नौकरियां भारत में मिलने लगेंगी। तो आप हिम्मत बनाए रखिए, मेहनत करते रहिए, मेहनत करने वाले की कभी हार नहीं होती है। ये मैं आपको अपने 30 साल के एक्सपीरियंस से बता रहा हूं। इसके अलावा आप एक पार्ट टाइम काम भी करना चाहते हैं तो चाहे आप हाउसवाइफ हैं, जॉब करते हैं, बिजनेस करते हैं या स्टूडेंट हैं, मैं आज आपके लिए पार्ट टाइम कमाई का एक नया तरीका लेकर आया हूं, जिसमें अपने mobile phone से ही बहुत ही कम समय लगाकर अपने खाली समय में बिना एक पैसा इन्वेस्ट किए आप अच्छी कमाई कर पाएंगे। पूरी जानकारी के लिए इस वीडियो में अंत तक मेरे साथ बने रहिए। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? जैसा कि आप जानते ही हैं, मेरा नाम है Sanjiv Kumar Jindal. मैं पिछले 26 सालों से एक एचआर रिक्रूटमेंट प्रोफेशनल हूं और इतने सालों के एक्सपीरियंस के दम से ही मैं आपके लिए फुल टाइम जॉब और पार्ट टाइम जॉब से रिलेटेड वीडियोस बनाकर रेगुलरली लेकर आता हूं। दोस्तों, मैंने कुछ दिन पहले अपने एक वीडियो में एक वेबसाइट से पार्ट टाइम कमाई के बारे में आपको जानकारी दी थी। उस साइट का नाम था मोस्ट फोटोज पर उस साइट के ऊपर कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम्स आ गई हैं और वो साइट फिलहाल काम नहीं कर रही है। तो आप लोगों के बहुत सारे कमेंट्स आए कि सर उसी तरह की या उससे बेहतर किसी और साइट के बारे में बताइए जिससे उसी तरह से कमाई की जा सके। इसीलिए मैं आज का वीडियो लेकर आया हूं और इसमें मैं आपको एक नई साइट के बारे में बताऊंगा। इसमें भी उसी तरह से आप कमाई कर सकते हैं। ये साइट उस वाली साइट से बेहतर है। दोस्तों, आज की डेट में सात लाख से ज्यादा लोग अपने घरों में बैठकर एक सिंपल सा प्रोसेस कर कर छोड़ देते हैं और रेगुलर कमाई करते हैं उसके बाद। और ये कमाई होती है यूएसए में बेस्ड एक साइट के जरिए जिसका नाम है dreamstime.com। जी हां, dreamstime.com। ये साइट आपके mobile phone में बखूबी चलती है। काम क्या करना होता है मैं बताता हूं। आप अपने mobile phone में पड़े हुए नए पुराने फोटोग्राफ्स और videos को बेचकर बहुत अच्छी कमाई करते हैं इस साइट के जरिए। एक एक फोटो और वीडियो के बिकने पर सत्तर रुपए से दो सौ दस रुपए तक मिल जाते हैं और आपके फोटो और videos जितनी जितनी बार बिकते हैं उतनी उतनी बार आपको ये पेमेंट आती है। आप सभी लोग अपने mobile phone से फोटोज जनरली खींचते ही रहते हैं। सबसे ज्यादा तो आप अपनी सेल्फीज खींचते हैं, अपने परिवार के यारों दोस्तों के फोटोज खींचते हैं, कभी परिवार और यारों दोस्तों के साथ सेल्फीज लेते हैं, कभी कोई त्योहार हो तो वहां पर आप दर्जनों फोटोग्राफ्स खींच लेते हैं, कहीं बाहर घूमने जाते हैं, मार्केट प्लेस में जाते हैं, कोई शॉपिंग करने जाते हैं, वहां पर भी आप फोटोग्राफ्स खींचते रहते हैं। आपकी आंखों के सामने कहीं कोई दुर्घटना हो जाए, प्रदर्शन हो रहे हो या कोई धरने हो रहे हो तो आप उनके फोटोग्राफ्स या videos बना लेते हैं। आपके mobile phone में पड़े हुए यही मामूली से फोटोग्राफ्स और videos dreamstimes.com पर बिकते हैं दोस्तों। और आपके ये फोटोज और videos खरीदती हैं दुनिया की छोटी और बड़ी-बड़ी कंपनियां, जिनमें शामिल है कोका कोला, वॉलमार्ट, एरिक्सन वगैरह वगैरह। आप सोचेंगे आपके फोटोज और videos का ये छोटी बड़ी दुनिया की कंपनियां आखिर करेंगी क्या और एक एक फोटो और videos का सत्तर रुपए से दो सौ सत्तर रुपया क्यों देंगी? देखिए दोस्तों, मैं आपको बता देता हूं, दुनिया की हर छोटी बड़ी कंपनी भारत में अपने प्रोडक्ट्स और सर्विसेज बेचना ही चाहती है। भारत की आबादी 130 करोड़ से ज्यादा है। भारत एक बहुत बड़ी मार्केट है, एक बहुत बड़ा बाजार है। दुनिया की कोई भी छोटी बड़ी कंपनी भारत में अपने प्रोडक्ट्स और सर्विसेज को बेचे बिना मल्टीनेशनल बन ही नहीं सकती। तो भारत के इस बहुत बड़े बाजार या मार्केट में अपने प्रोडक्ट्स और सर्विसेज को बेचने के लिए दुनिया की इन छोटी बड़ी कंपनीज को विज्ञापन या एडवर्टीजमेंट्स बनाने पड़ते हैं। उन विज्ञापनों और एडवर्टीजमेंट्स को ये कंपनियां सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर चलाती हैं, जैसे यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टाग्राम वगैरह वगैरह। और इन विज्ञापनों और एडवर्टीजमेंट्स में डालने के लिए वो आपके mobile phone में पड़े हुए असली रियल फोटोज और videos का इस्तेमाल करते हैं, ताकि ये विज्ञापन और एडवर्टीजमेंट्स असली लगे, रियल लगे। क्योंकि जब दूसरे भारत के लोग इन विज्ञापनों को देखेंगे तो वो इससे रिलेट कर पाएंगे, उन्हें ये विज्ञापन असली लगेंगे, वो इन कंपनीज के प्रोडक्ट्स और सर्विसेज पर भरोसा कर लेंगे, खरीद लेंगे। इससे ये पूरी दुनिया की छोटी बड़ी कंपनियां करोड़ों रुपए का माल बेच पाएंगी भारत के मार्केट में। तो अब आप समझ गए, आपके mobile phone में पड़े हुए ये फोटोज और videos इन कंपनीज के लिए एक खजाने के समान है। अगर ये कंपनियां किसी फोटोग्राफर को खास तौर से कॉन्ट्रैक्ट देकर भारत के अलग-अलग हिस्सों में फोटोज या वीडियोस खींचने के लिए भेजेंगे तो उनका लाखों रुपए का खर्चा होगा, या उससे एक छोटी सी अमाउंट देकर वो ये सारा काम बैठे बिठाए ऑनलाइन ही कर लेते हैं। तो इसलिए आपके mobile phone में पड़े हुए फोटोज और वीडियोस बिकते हैं dreamstime.com के ऊपर। इसके अलावा एक और तरीके से आप dreamstime.com website से कमाई करते हैं। आपको dreamstime.com पर रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपका अपना एक एक्सक्लूसिव रेफरल लिंक मिल जाता है। आप उस रेफरल लिंक को शेयर कर सकते हैं अपने यारों दोस्तों में या रिश्तेदारों में और उन्हें कह सकते हैं कि वो भी dreamstime.com पर रजिस्ट्रेशन करें, अपने फोटोज और वीडियोस डालें और बेचें। तो वो जो भी कमाई करेंगे अगले तीन साल तक, जी हाँ तीन साल तक वो जो भी कमाई करेंगे उसका दस परसेंट बैठे बिठाए आपके पास आता रहता है बिना कुछ किए। तो देखिए दोस्तों, काम इस तरह से करना है। सबसे पहले 100% Free में dreamstime.com के ऊपर रजिस्ट्रेशन कर लेना है। उसके बाद अपने mobile phone में पड़े हुए फोटोज और वीडियोस को इस साइट के ऊपर अपलोड कर देना है। हर फोटो और वीडियो के साथ में आपको टाइटल, डिस्क्रिप्शन और टैग्स भी लगाने होते हैं, तभी आपके फोटोज और वीडियोस बिकते हैं, नहीं तो नहीं बिकेंगे। ये सब कैसे होगा मैं बहुत बारीकी से स्टेप बाय स्टेप इसी वीडियो में आपको दिखाऊंगा और सिखाऊंगा। आपको लैपटॉप की भी आवश्यकता नहीं पड़ेगी, सारा काम आपके mobile phone से हो जाएगा। तो चलिए सब कुछ बताता हूं। तो दोस्तों ये है मेरे लैपटॉप का स्क्रीन। मैं अभी आपको अपने mobile phone पर भी लेकर चलूंगा। पहले मैं आपको साइट खोल के दिखा देता हूं अपने लैपटॉप पर ही। तो दोस्तों ये है वो साइट dreamstime.com। मैंने इस साइट का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। जैसे ही क्लिक करेंगे ये इस तरह से आपके स्क्रीन पर खुल जाएगी। अब ये रहा मेरा mobile phone आपकी आंखों के सामने। मैंने जैसे इस लिंक पर क्लिक किया, देखिए ये मेरे mobile phone पर भी खुल गई। अच्छा ये रहेगा कि आप dreamstime.com साइट का डेस्कटॉप वर्जन चलाएं अपने mobile phone में, बेस्ट है। ठीक है, अब वो कैसे खुलेगा, सबसे ऊपर देखेंगे जहां तीन डॉट्स हैं, यहां क्लिक कर देंगे, एक विंडो खुल गई। अब इसमें जो नीचे से तीसरी कैटेगरी है ये है डेस्कटॉप साइट। मैंने यहां क्लिक किया तो dreamstime.com का ये डेस्कटॉप वर्जन खुल गया। आप इसी पर काम करेंगे, ये हूबहू वैसे ही चलती है जैसे लैपटॉप पर चलती है। ठीक है, लेकिन मैं आपको सारा काम अपने लैपटॉप पर ही दिखाऊंगा। तो अब मैं mobile phone आपके सामने से हटा देता हूं। अब दोस्तों मैं आपको यह दिखाता हूं कि dreamstime.com पर क्या-क्या बिक जाएगा। थोड़ा सा नीचे आएंगे तो आप देखेंगे आपके mobile phone में पड़ी हुई नई पुरानी फोटोग्राफ्स तो बिकती ही हैं, इसके अलावा वेक्टर्स, लोगोज वगैरह भी बिक जाते हैं दोस्तों। और अगर आप अपने mobile phone से या कंप्यूटर से या हाथ से कुछ ड्राइंग्स भी बना सकते हैं तो वो भी यहाँ बिक जाती हैं दोस्तों। ठीक है, ये बहुत अच्छी तरह बिकती हैं और बहुत अच्छी कीमत पर बिकती है, मैं आपको दिखाऊंगा। इसके अलावा अगर आपके mobile phone में कुछ ऐसे फोटोग्राफ्स हैं जो कुछ बहुत ही अच्छी घटनाओं या दुर्घटनाओं के हैं, ठीक है, तो वो फोटोग्राफ दोस्तों यहाँ बहुत अच्छी तरह बिक जाएंगे। लेट से आप कहीं पर किसी पॉलिटिकल रैली में गए या कहीं पर कोई खेल देखने गए, कोई क्रिकेट का मैच या किसी भी तरह का मैच, तो अगर आपके mobile phone में वो वाले फोटोग्राफ्स हैं तो वो और ज्यादा बिकते हैं और ज्यादा कमाई करके देते हैं। इसके अलावा वीडियोज हैं अगर आपके mobile phone में, नए पुराने, चाहे कितने भी पुराने हो, कितने भी साल पुराने हो, वो भी यहाँ बिकते हैं। और वो कैसे अपलोड होंगे, कैसे बिकेंगे, कितने के बिकेंगे, मैं आपको दिखाऊंगा। इसके अलावा दोस्तों अगर आपके mobile phone में कोई ऐसी ऑडियो क्लिप्स हैं, ठीक है, लेट से कोई ऐसी कॉल रिकॉर्डिंग है या कोई ऐसी ऑडियो क्लिप है, वो आप अगर अपलोड कर देते हैं और अगर वो वायरल हो जाती है और बहुत बार बिक जाती है तो आप पैसों में खेलने लगते हैं। अब मैं आपको थोड़ी सी और डिटेल्स इस साइट के बारे में दे देता हूं। देखिए यहां पर आप देख सकते हैं कुछ ऐसी इमेजेस और फोटोग्राफ्स हैं जो सबसे ज्यादा बिकती हैं। अगर आपकी फोटोग्राफ यहां पर फीचर्ड सेक्शन में कहीं आ गई तो आप ज्यादा कमाई करते हैं दोस्तों, ठीक है। अब दोस्तों मैं आपको यह दिखाता हूं कि किस किस तरह की कंपनियां आकर dreamstime.com पर आपके फोटोग्राफ्स या वीडियोस वगैरह खरीदती हैं। नीचे आएंगे तो मैं आपको दिखाता हूं। देखिए कोका कोला, कोका कोला से ज्यादा बड़ी कंपनी नहीं है, वॉलमार्ट, एरिक्सन और इसी तरह की और बहुत सारी सैकड़ों छोटी बड़ी कंपनियां। अब देखिए दोस्तों dreamstime.com की ताकत, 15 करोड़ से ज्यादा फोटोग्राफ्स ऑलरेडी इस साइट के ऊपर डले हुए हैं बिकने के लिए, ठीक है, यानी इतने ज्यादा फोटोग्राफ्स हैं तो आप अंदाजा लगाइए पूरी तरह से आप इस पर विश्वास कर सकते हैं। इस साइट पर आज की डेट में साढ़े तीन करोड़ से ज्यादा यूजर्स हैं, यानी कि इतने सारे लोग आकर इस साइट पर अपने लिए या अपनी कंपनी के लिए फोटोग्राफ्स खरीदते हैं दोस्तों, ठीक है। सात लाख से ज्यादा लोगों ने अपने फोटोग्राफ्स इस साइट पर अपलोड कर रखे हैं और वो सब कमाते हैं अपने घरों में बैठकर पूरी दुनिया में। और 40 लाख से ज्यादा फोटोग्राफ्स हर महीने dreamstime.com पर अपलोड किए जाते हैं। सोचिए कितना बड़ा काम है, ठीक है। अब दोस्तों आपके दिमाग में ये आ रहा होगा कि ये जो बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं या छोटी कंपनियां हैं, ये आपके फोटोग्राफ्स इस साइट से कितने पैसे देकर खरीदती हैं। चलिए पहले मैं आपको वो दिखाता हूं। सबसे ऊपर जाएंगे, देखिए जहां लिखा है प्राइजेस एंड डाउनलोड प्लान्स, यहां क्लिक कर देंगे। अब आप देखेंगे दोस्तों ये पैकेजेस हैं उन कंपनीज के लिए जो dreamstime.com से फोटोज खरीदेंगे, ठीक है। आप जो फोटोज dreamstime.com पर डालेंगे वो कितने की खरीदी जाती है कंपनियों के द्वारा। देखिए सबसे सस्ता पैकेज है दो हजार रुपए का और ये पैकेज है सिर्फ पांच फोटोग्राफ्स के लिए, ठीक है, यानी कि आपकी एक एक फोटोग्राफ कम से कम चार चार सौ रुपए की बिकती है दोस्तों। जी हाँ, चार सौ रुपए की एक फोटोग्राफ, ठीक है। और ये और बहुत सारे पैकेजेस हैं, ये सब कंपनियों के लिए हैं जो इस साइट से फोटोग्राफ्स खरीदते हैं। अब मैं आपको यह दिखाता हूं कि यहां पर जो भी फोटोग्राफ्स बिकते हैं उसका कितना परसेंट हिस्सा आपको मिलता है, यानी आपकी जेब में आपका एक फोटोग्राफ बिकने पर कितना पैसा आएगा। अब हम यहां से बैक जाएंगे। अब मैं दोबारा इस साइट के होम पेज पर आ गया हूं। अब मैं इस साइट में सबसे नीचे जाऊंगा।
जहाँ ये कम्युनिटी लिखा है मैं यहाँ क्लिक कर दूँगा, जहाँ ये लिखा है सेल योर इमेजेस मैं यहाँ क्लिक कर दूँगा। तो देखिए ये पेज खुल जाएगा। इसमें थोड़ा सा नीचे आएँगे दोस्तों तो देखेंगे यहाँ लिखा हुआ है for each transaction the contributor, यानी कि आप, आप कंट्रीब्यूटर होंगे इस साइट के ऊपर, आप 25 से 50% तक कमाएँगे हर फोटोग्राफ का, जितनी भी कीमत पर वो बिकेगा। मैं आपको दिखा चुका हूँ दोस्तों, आपका एक एक फोटोग्राफ कम से कम चार सौ रुपए का बिकता है, ठीक है। यानी कि अगर आपको 25% मिलता है तो आप सौ रुपए कमाएँगे, और अगर आपको 50% मिलता है तो आप दो सौ रुपए कमाएँगे, ठीक है। अब ये कैसे डिसाइड होता है कि आपको 25% मिलेगा या 50%, वो मैं आपको नीचे चल के दिखा देता हूँ। देखिए अब आप देखिए यहाँ लिखा है कंटेंट लेवल 0 1 2 3 4 5, ठीक है। आप जब शुरुआत करेंगे इस साइट के ऊपर अपने फोटोग्राफ्स या वीडियोस बेचने की, तो आप जीरो लेवल पर होंगे और आपकी जो भी फोटोग्राफ बिकेगी उसकी कीमत का आपको 25% मिलेगा। मैं आपको बता चुका हूँ आपकी फोटोग्राफ कम से कम चार सौ रुपए की तो बिकेगी ही, तो आप सौ रुपए कमाएँगे जब आप शुरुआत करेंगे, यानी आप जीरो लेवल पर होंगे, ठीक है। जब आप फर्स्ट लेवल पर पहुँचेंगे या सेकंड लेवल पर पहुँचेंगे तो आप देखेंगे ये बढ़ता चला जा रहा है, आपका कमीशन तीस परसेंट हो गया, तीसरे लेवल पर पैंतीस परसेंट हो गया, चौथे लेवल पर चालीस परसेंट हो गया, पाँचवें लेवल पर पैंतालीस परसेंट हो गया। यानी कि इस लेवल पर जब आप पहुँचेंगे तो हर बिकने वाले फोटोग्राफ का आपको 45 से 50 परसेंट तक मिलेगा। यानी अगर आपका फोटोग्राफ कम से कम चार सौ रुपए का बिक रहा है तो आप करीब करीब दो सौ रुपया हर फोटोग्राफ पर कमाएँगे। अब ये लेवल कैसे डिसाइड होते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। जितनी ज्यादा आपकी इमेजेस बिकती हैं उतना ही ज्यादा आपका लेवल ऊपर जाता है। यानी कि आप अगर एक फोटोग्राफ बेचते हैं तो पच्चीस परसेंट लेकर जाते हैं। जैसे जैसे आपके नंबर ऑफ फोटोग्राफ्स जो बिक रहे हैं इस साइट पर वो बढ़ते चले जाते हैं, आपकी कमीशन बढ़ती चली जाती है, आपका लेवल ऊपर चला जाता है। तो इतने पैसे तो आपको मिलते हैं जब आपके mobile phone में पड़े हुए नए पुराने फोटोग्राफ्स इस साइट पर बिकेंगे। वीडियोस बिकने पर भी आपको इसी तरह से पैसे मिलते हैं दोस्तों, आप देख सकते हैं वो भी परसेंटेज है। वीडियोस बिकने पर ज्यादा पैसा मिलता है क्योंकि वीडियोस की कीमत ज्यादा होती है, वो ज्यादा पैसों में बिकते हैं, ठीक है। इसी तरह से ऑडियो, जैसा कि मैंने आपको बताया था, आपके mobile phone में कोई भी कॉल रिकॉर्डिंग या किसी भी तरह का कोई ऑडियो है जो आपको लगता है किसी तरह की कोई न्यूज हो सकती है या कुछ भी आपको लगे कोई दुर्घटना या घटना दर्ज है आपके mobile phone में सिर्फ ऑडियो की शक्ल में, ठीक है, तो आप वो भी बेचते हैं और वो भी बहुत अच्छे पैसों में बिकता है। देखिए बहुत ज्यादा पैसे मिलते हैं दोस्तों, ठीक है, यानी कि करीब करीब सौ डॉलर तक लिखा है, यानी सात हजार रुपया, ठीक है, क्योंकि वो कोई एक्सक्लूसिव चीज होगी जिसकी अहमियत होगी, जो वायरल हो गई। और ये तो तब मिलेगा जब एक बार बिकेगा, अगर ये सौ बार हजार बार बिक गया तो सोचिए कितने ज्यादा पैसे मिलते हैं, ठीक है। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि dreamstime.com dreamstime.com साइट के ऊपर 100% Free में रजिस्ट्रेशन कर कर हम अपने mobile phone में पड़े हुए इमेजेस, वीडियोस और ऑडियोज को कैसे बेचेंगे। अब इसी पेज में नीचे आएंगे, आप देखेंगे जहां लिखा है अपलोड फाइल्स, यहां क्लिक कर देंगे। अब देखिए लिखा है upload your stock photos, videos, illustrations and vectors, join Dreamstime creative community and start earning from your work और होम। यानी कि अपने mobile phone में पड़े हुए फोटोज, वीडियोस, इलस्ट्रेशंस, वेक्टर्स वगैरह को dreamstime.com पर रजिस्टर करिए, अपलोड कर दीजिए और कमाई करना शुरू कर दीजिए अपने घर बैठकर। ठीक है, अब हम sign up and start making money पर क्लिक करेंगे। देखिए ये विंडो खुल जाएगी। यहां जहां लिखा है your email ID, यहां आप अपना एक ईमेल आईडी डाल दीजिएगा। नीचे पासवर्ड की जगह एक पासवर्ड बनाकर डाल दीजिएगा। उसके बाद ये एक कैप्चा है जहां लिखा है I am not a robo, इस पर क्लिक कर देंगे। और उसके बाद नीचे लिखा है साइन अप फॉर Free, यहां क्लिक कर देंगे। अब दोस्तों हम dreamstime.com पर अपनी प्रोफाइल पूरी करेंगे। ये आवश्यक है, अगर आप अपने फोटोग्राफ्स, वीडियोस या ऑडियोज बेचकर पैसा कमाना चाहते हैं तो आपको अपनी अच्छी सी प्रोफाइल बनानी ही चाहिए। अब देखिए सबसे ऊपर लिखा है ऐड प्रोफाइल फोटो, यहां आपने अपनी कोई अच्छी सी फोटोग्राफ डाल देनी है। कैसे, मैं आपको दिखा देता हूं। ऐड प्रोफाइल फोटो पर क्लिक करेंगे। मैंने यहां से एक फोटो सेलेक्ट कर ली। जब आप अपने mobile phone से dreamstime.com पर अपनी प्रोफाइल बनाएंगे तो ये जो फोटो है जो आपकी गैलरी या फोटो सेक्शन में दिखती है आपके mobile phone के, वहां से आप इसको यहां पर लाएंगे। ठीक है, फिलहाल मैं लैपटॉप पर हूं तो मैं यहां से इसको सेलेक्ट कर रहा हूं। अब देखेंगे दोस्तों dreamstime.com पर जैसे ही मैंने ये फोटो अपनी अपलोड कर दी तो ये इमीडिएटली यहां नहीं दिख रही है। ठीक है, ये थोड़ी देर बाद यहां दिखेगी, आप उसकी वेट मत कीजिएगा और सीधे नीचे आके बाकी की प्रोफाइल बनाना शुरू कर दीजिएगा। देखिए यहां लिखा हुआ है जो भी आप लिखेंगे प्रोफाइल में वो अंग्रेजी भाषा में हो और जो ये स्टार जहां पे बने हुए हैं वो असेंशियल है। ठीक है, बाकी को आप छोड़ सकते हैं। ओके, तो यहां मैं अपना नाम डाल दूंगा, आप अपना नाम डाल दीजिएगा, लास्ट नेम लिख देंगे। उसके बाद आप अपना एड्रेस पूरा ही डालिएगा दोस्तों, जो आपका परमानेंट एड्रेस है वो आप यहां पर डाल सकते हैं। यहां पर आप अपनी सिटी या गांव कस्बे का नाम डाल सकते हैं। कंट्री ये ऑटोमेटिकली दिखा देगा और आप अपने घर का जिप कोड यहां पर डाल दीजिएगा या पिन कोड जिसको कहते हैं। यहां पर आप जिस भी राज्य में रहते हैं उसका नाम डाल दीजिएगा। मैं दिल्ली में हूं तो मैंने दिल्ली डाल दिया। आप अपना एक वैलिड पर्सनल मोबाइल नंबर यहां पर जरूर डालिएगा। ठीक है, अब देखिए यहां लिखा है वेबसाइट, जाहिर सी बात है आपकी शायद वेबसाइट एड्रेस नहीं होगी तो इसको खाली छोड़ दें। ठीक है, ईमेल एड्रेस डालना है वो ऑटोमेटिकली इस साइट ने ले लिया है जिससे हमने रजिस्ट्रेशन किया था। इक्विपमेंट डिटेल्स, अगर आपके पास कोई कैमरा वगैरह है तो यहां डाल सकते हैं, अदरवाइज mobile phone में आपकी जो नई पुरानी इमेजेस, वीडियोस या ऑडियोज हैं वो धड़ल्ले से बिकेंगे, आप बिल्कुल चिंता मत कीजिए, इसको भी खाली छोड़ दीजिए। फेवरेट सब्जेक्ट्स जहां लिखा है आप चाहे तो डाल सकते हैं, जरूरी नहीं है। उसके बाद यहां लिखा है बायो आर्टिस्टिक स्टेटमेंट, आप चाहे तो लिख सकते हैं, ये भी आवश्यक नहीं है, इसे भी छोड़ सकते हैं। उसके बाद नीचे यहां लिखा है कंपनी, अगर आपका कोई कंपनी नाम है, जाहिर सी बात है नहीं होगा तो इसको भी छोड़ दीजिए। Your industry, इसे भी छोड़ दीजिए। Your client industry, इसे भी छोड़ सकते हैं। और साइज ऑफ your company, ये भी छोड़ दीजिए। इसके अलावा देखिए लिखा हुआ चेंज यूजर नेम, अगर आप चाहें तो ये जो यूजर नेम है ऑटोमेटिकली जो इस साइट ने बनाकर दिया है इसे आप बदल सकते हैं। चेंज योर पासवर्ड, आप अपना पासवर्ड बदल सकते हैं। इसके अलावा देखिए नीचे लिखा है do not show my name and city on the public website, यानी कि अभी प्रोफाइल बनाते हुए आपने जो अपना नाम और शहर या गांव कस्बे का नाम डाला है वो दिखाई ना दे पब्लिक को, तो यहां से वो प्रोसेस किया जा सकता है। और डिलीट अकाउंट पर जाकर आप dreamstime.com पर अपना अकाउंट पूरी तरह से डिलीट भी कर सकते हैं। ठीक है, तो यानी कि ये सारे फंक्शंस आपको प्रोफाइल पेज पर ही दिखते हैं। अब हम अपडेट प्रोफाइल पर क्लिक कर देंगे। दोस्तों जैसे ही आप अपडेट प्रोफाइल पर क्लिक करेंगे तो आपका जो भी इंटरनेट कनेक्शन है उसकी स्पीड के हिसाब से थोड़ा सा समय लगता है और उसके बाद ये प्रोफाइल अपडेट होती है और आपने जो फोटो अपलोड की थी वो आपकी प्रोफाइल में ऊपर यहां दिखने लग जाती है। अब देखिए यहां लिखा हुआ आ रहा है ऑपरेशन कंप्लीटेड सक्सेसफुली, यानी कि अब हमने dreamstime.com पर अपनी प्रोफाइल पूरी बना ली है। अब हमारे पास dreamstime.com साइट की तरफ से एक वेरिफिकेशन ईमेल गई होगी हमारी ईमेल आईडी पर, हम वो चेक करेंगे और उसको वेरीफाई करेंगे। दोस्तों मैं आपको बहुत जरूरी जानकारी देना चाहूंगा, dreamstime.com की तरफ से जो कंफर्मेशन या वेरिफिकेशन ईमेल आपके पास जाती है आपकी ईमेल आईडी पर, वो आपकी प्राइमरी ईमेल सेक्शन में नहीं जाती है, वो प्रमोशंस वाले सेक्शन में जाती है। ये हमने चेक कर लिया, 99% आपको वो प्रमोशंस वाले सेक्शन में ही मिलेगी। आप प्राइमरी में ढूंढते रहेंगे, रीसेंड रीसेंड करवाते रहेंगे, लेकिन वो पहुंचेगी नहीं। ठीक है, तो वो प्रमोशंस वाले में मिलेगी। मैं आपको ये खोल के दिखा देता हूं। अब देखिए सबसे ऊपर आई हुई है ये ईमेल, तो ये है वो वेरिफिकेशन ईमेल जो dreamstime.com से आई है, आपको भी आएगी। आप अपना ईमेल आईडी दो तरह से वेरीफाई कर सकते हैं। एक तो देखिए जहां लिखा है प्लीज क्लिक here, यहां क्लिक करेंगे तो यहां से वेरीफाई हो जाएगा। दूसरा तरीका है, ये जो लिंक है यहां क्लिक कर देंगे तो एक विंडो खुलेगी और आपको ये वाला एक कोड वहां पर पेस्ट करना होगा और उसके बाद आपका ये अकाउंट वेरीफाई हो जाएगा। मैं प्रिफर करूंगा, सजेस्ट करूंगा कि आप यहां से करें। अब मैं यहां क्लिक कर दूंगा। अब देखिए लिखा हुआ आ रहा है योर ईमेल इज कंफर्म्ड। आप ऑटोमेटिकली यहां पहुंच जाएंगे। उसके बाद आपने ये वाला सेक्शन फिलहाल बंद कर देना है और उस सेक्शन पर वापस चलना है जहां हम अपनी प्रोफाइल बना रहे थे इस साइट के ऊपर। अब मैं इसको यहां से बंद कर दूंगा। फ्रेंड्स, हम यहीं से गए थे अपनी ईमेल आईडी वेरीफाई करने के लिए। अब मैं आपको यह सिखाता हूं कि आप अपने mobile phone में पड़े हुए नए पुराने फोटोग्राफ्स dreamstime.com के ऊपर अपलोड कैसे करेंगे, टाइटल, डिस्क्रिप्शन और टैग्स वगैरह कैसे डालेंगे। ये बहुत जरूरी है दोस्तों, तभी आपके फोटोग्राफ्स दिखेंगे कस्टमर को और बिकेंगे इस साइट के ऊपर। तो चलिए अब मैं ये आपको दिखाना और सिखाना शुरू करता हूं। सबसे ऊपर बार में देखिए आपका ऐसे ही एक यूजर नेम लिखा होगा, ठीक है, इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। उसके नीचे देखिए ये चार सेक्शन खुल गए, ठीक है, जहां लिखा है अपलोड अ फाइल, गौर से देखिएगा, यहां क्लिक करेंगे।
तो दोस्तों ये वो सेक्शन आ गया जहां से हम अपनी इमेज, वीडियो और ऑडियो सभी डालकर कमाई करेंगे, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको आपके mobile phone में पड़े हुए नए पुराने फोटोग्राफ्स डालकर कमाई करना सिखाऊंगा और दिखाऊंगा। आपकी जानकारी के लिए आपको दोबारा बता दूं कि आपका mobile phone किसी भी कंपनी द्वारा बनाया गया हो, नया हो या पुराना हो, उसमें पड़े हुए आपके नए पुराने फोटोग्राफ्स इस साइट के ऊपर अपलोड भी होंगे और बिकेंगे भी। बस ये ध्यान रखना है कि फोटोग्राफ्स कम से कम तीन मेगापिक्सल के होने चाहिए। यहां पर नीचे देखिएगा दोस्तों, यहां लिखा हुआ है फॉर्मेट्स, एडिशनल फॉर्मेट्स वगैरह वगैरह। ये देखकर कंफ्यूज मत होइएगा दोस्तों, इसके अंदर हर तरह के फॉर्मेट्स एक्सेप्ट होते हैं। आप ये मत सोचिएगा कि आपके mobile phone में जो पड़े हुए फोटोग्राफ्स हैं वो इन फॉर्मेट्स के हैं या नहीं। आपके mobile phone में पड़े हुए जो भी फोटोग्राफ्स हैं वो इनमें से किसी ना किसी फॉर्मेट के होंगे ही, यानी हर फॉर्मेट के फोटोग्राफ्स यहाँ एक्सेप्ट होंगे, आप चिंता मत कीजिएगा। अब मैं पहले आपको एक फोटोग्राफ इस साइट पर अपलोड करके दिखाता हूं, आप भी वैसे ही फॉलो कीजिएगा। देखिए जहां ये प्लस का बटन है, यहां क्लिक कर दूंगा। अब आप देखेंगे मेरे लैपटॉप पर यह विंडो खुल गई। आप क्योंकि ये काम अपने mobile phone से कर रहे हैं तो आपके mobile phone में जो गैलरी या फोटोज का सेक्शन है वो इस तरह से खुल जाएगा, ठीक है। और आपने जो भी फोटोग्राफ इस साइट के ऊपर अपलोड करनी है वो सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। अभी फिलहाल मैं एक ये फोटो अपनी सेलेक्ट कर लेता हूं। अब आप देखेंगे दोस्तों ये आपको प्रोग्रेस दिख रही है इस फोटोग्राफ के इस साइट के ऊपर अपलोड होने की, ठीक है। आपका जो भी इंटरनेट कनेक्शन है उसकी जितनी भी स्पीड है उसके हिसाब से समय लग सकता है, आपको थोड़ा सा धैर्य रखना पड़ेगा। तो अब हमारी ये इमेज अपलोड हो चुकी है और आप यहां देखेंगे हमारी इमेज की प्रोसेसिंग चल रही है। इस प्रोसेसिंग में भी थोड़ा समय लगेगा दोस्तों, तो आपको यहां पर भी धैर्य या पेशेंस रखनी पड़ेगी। अब हमारी ये फोटो अपलोड हो चुकी है। जब आप अपना कर्सर या फिंगर इस फोटो पर लेकर आएंगे तो ये इस तरह से क्लियर दिखेगी और सबसे ऊपर ये जो क्रॉस का बटन है यहां पर क्लिक करके हम इस फोटो को हटा भी सकते हैं। अब मैं आपको नीचे दिखाता हूं। अब देखिए यहां लिखा हुआ है your approval ratio is 100%, उसके आगे लिखा है 7000 अपलोड्स लेफ्ट दिस वीक, यानी कि आप एक हफ्ते में 7000 तक फोटोग्राफ्स dreamstime.com पर बिकने के लिए डाल सकते हैं। यानी कितनी ज्यादा कमाई करने की अपॉर्चुनिटी या मौका ये साइट आपको देती है दोस्तों। अब मैं आपको बहुत जरूरी जानकारी या सूचना देता हूं जिसके जरिए आप ज्यादा से ज्यादा कमाई dreamstime.com से कर पाएंगे दोस्तों। तो दोस्तों अपने माउस का कर्सर या अपनी फिंगर जब आप इस फोटोग्राफ पर लेकर आएंगे तो यहां पर प्रेस कर देंगे एक बार, तो एक और विंडो खुलेगी जहां पर हम डिटेल्स डालेंगे इस फोटोग्राफ से रिलेटेड। तो इस तरह की ये विंडो खुल जाएगी। यहां पर आपकी फोटोग्राफ दिखेगी जो आपने अपलोड की है। यहां पर आप थोड़ा सा गौर से देखिएगा, लिखा हुआ है ड्रीम्स टाइम, यानी ये एक वाटरमार्क है ड्रीम्स टाइम का जो ऑटोमेटिकली इस साइट ने आपकी फोटोग्राफ पर लगा दिया है, ठीक है। यानी कि अगर कोई व्यक्ति चाहे कि स्क्रीनशॉट ले ले, ठीक है, तो वो उसको इस्तेमाल नहीं कर पाएगा क्योंकि ये वाटरमार्क होगा। और जब वो व्यक्ति फोटोग्राफ की कीमत पे करेगा dreamstime.com को, तभी ये वाटरमार्क हटेगा, ठीक है। तो इस तरह से आप जो भी फोटोग्राफ अपलोड करेंगे हर फोटोग्राफ में ये वाटरमार्क आएगा। इससे आपको ये तसल्ली रहेगी कि आपकी फोटोग्राफ सेफ भी हैं और आप कमाई भी पक्का करेंगे। अब हर फोटोग्राफ जो भी आप अपलोड करेंगे dreamstime.com पर, उसकी ये डिटेल्स आपको भरनी है दोस्तों, तभी वो बिकेंगी, ओके। क्योंकि dreamstime.com पर ऐसी ही लाखों फोटोग्राफ्स डलती हैं दोस्तों, ठीक है। तो आपकी फोटोग्राफ्स ज्यादा से ज्यादा बिकें, वो कैसे, वो मैं आपको यहां पर डिटेल्स डालकर दिखाता हूं। आप जो भी फोटोग्राफ अपलोड करेंगे सबसे पहले उसका ऊपर टाइटल डालना है। अब देखिए मैं यहां टाइप करूंगा मेल इंडियन वेयरिंग स्पेक्स। कहने का मतलब यह है कि एक मेल है, ठीक है, इंडियन है, जिसने चश्मा लगाया हुआ है, ठीक है। यानी कि आप जो भी फोटोग्राफ यहां डालेंगे दोस्तों उसका एक टाइटल आपने डालना है। आप ये एज्यूम करके चलिए कि अगर कोई भी कंपनी dreamstime.com पर अपने लिए स्पेसिफिक तरह के कोई फोटोग्राफ्स खरीदने आई है तो वो किस तरह के कीवर्ड्स डालकर उस फोटोग्राफ तक पहुंचेंगे, ठीक है। लेट से आप एक स्टूडेंट हैं और अपना फोटोग्राफ यहां डालते हैं तो आप लिखेंगे मेल इंडियन स्टूडेंट या फीमेल इंडियन स्टूडेंट। अगर आप एक हाउसवाइफ हैं और आप अपना फोटोग्राफ यहां डालते हैं तो आप लिखेंगी इंडियन हाउसवाइफ। अगर आप एक फोटोग्राफ डालते हैं जो किसी बाजार का, मार्केट का है, ठीक है, तो आप यहां पर लिखेंगे इंडियन बाजार, इंडियन मार्केट प्लेस। या आप कहीं घूमने गए हैं, किसी धार्मिक स्थल की फोटो आप डाल रहे हैं तो आप उसी तरह का टाइटल यहां लिखेंगे। आप समझ गए। अब देखिए नेक्स्ट सेक्शन है जहां लिखा है डिस्क्रिप्शन। जो भी फोटोग्राफ आप डालेंगे उसमें जो भी आपको दिख रहा है, ठीक है, वो सारी डिटेल्स यहां डिस्क्रिप्शन में लिख दीजिए। अब यहां पर ये जो फोटोग्राफ डला है मैं इसकी डिस्क्रिप्शन यहां पर आपको डालकर दिखाता हूं। Indian male balding mature person in an office, ठीक है। आप चाहें तो जितना मर्जी लंबा डिस्क्रिप्शन लिख सकते हैं, जितना ज्यादा डिटेल लिखेंगे डिस्क्रिप्शन में आपके फोटोग्राफ बिकने का चांस उतना ज्यादा होगा दोस्तों, ठीक है। लेट से अगर आप एज ए स्टूडेंट अपना फोटोग्राफ डाल रहे हैं तो डिस्क्रिप्शन में जो भी बैकग्राउंड वगैरह में दिख रहा है वो आपने लिखना है। लेट से फोटोग्राफ आपने अपने घर पे खींचा है तो वो लिख देंगे, आपने अपने स्कूल कॉलेज में खींचा है या इंस्टीट्यूट में खींचा है तो वो लिख देंगे, ठीक है। किसी मार्केट प्लेस का फोटोग्राफ है, किसी सड़क का है, बाजार का है, पहाड़ों का है, नदियों का है, तो वो डिटेल्स आप जरूर डालिएगा। इवन आप लोकेशन के बारे में भी लिख सकते हैं कि ये फोटोग्राफ बिहार का है, ये झारखंड का है, ये उत्तर प्रदेश का है, ये गुजरात का है, ठीक है। क्योंकि अगर कोई कंपनी कुछ ऐसे फोटोग्राफ्स ढूंढ रही है जो भारत के किसी एक पर्टिकुलर राज्य या स्टेट के हों तो वो इस तरह से आइडेंटिफाई ज्यादा आसानी से होंगे और बिकेंगे भी। अब दोस्तों ये अगला सेक्शन है dreamstime.com के सॉफ्टवेयर ने इस फोटोग्राफ को प्रोसेसिंग करने के दौरान पहचान लिया और देखिए इसने लिख दिया कि ये एक पोर्ट्रेट टाइप है, सीनियर का है, यानी प्रोसेसिंग के दौरान ये पहचान लिया कि ये एक सीनियर पर्सन है, यानी मेच्योर पर्सन है, ठीक है, और ये मैन है, यानी कोई मेल है, ठीक है, पुरुष है, ओके। ये जो प्रोसेसिंग में समय लगा दोस्तों, ये इसीलिए लगा क्योंकि dreamstime.com का सॉफ्टवेयर इस फोटोग्राफ की प्रोसेसिंग करके ये सारी डिटेल्स निकाल रहा था। नीचे आएँगे तो देखिए कीवर्ड्स लिखे हैं, इसने पहले से ही ये हमें शो कर दिया, ये मैंने अभी तक टाइप भी नहीं किया दोस्तों। देखिए इसने पहले से दिखा दिया कि ये ऑफिस के अंदर फोटोग्राफ खींचा है। देखिए कितना जबरदस्त सॉफ्टवेयर है इस साइट का, मेच्योर पर्सन है, बाल्डिंग भी है, स्पेक्स भी लगाए हुए हैं और इंडियन है, ठीक है, रेड कलर भी लिख दिया उसने शर्ट का, ठीक है, नोज दिख रहा है, कन्वर्सेशन में है, शायद किसी से बात कर रहा है। जो भी आपको कीवर्ड ऐसा लगे कि वो मैच नहीं करता वो हटा देंगे, जैसे वुमन है ये मैंने हटा दिया, ठीक है, स्माइल तो है ही है, पीपल सेक्शन में हेड है, हेयर है, हेयर स्टाइल है, portrait, clothing, man, face, glasses यानी स्पेक्स हैं और ये कोई व्यक्ति है, ठीक है। अब देखिए dreamstime.com के सॉफ्टवेयर ने ये हमें ऑटोमेटिकली सारे कीवर्ड्स दे दिए, अदरवाइज हमें ये सब डालने पड़ते। ये कीवर्ड सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं दोस्तों, इन कीवर्ड्स के जरिए ही आपका फोटोग्राफ उस खरीदार तक पहुँचता है जो इस तरह का फोटोग्राफ ढूंढ रहा है, ठीक है दोस्तों। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आप चाहें तो और भी कीवर्ड्स यहाँ से ऐड कर सकते हैं, जहाँ लिखा हुआ है ऐड कीवर्ड। जैसे मैं यहाँ टाइप कर देता हूँ वर्किंग, जैसे ही आप स्पेस दबाएँगे दोस्तों ये कीवर्ड में तब्दील हो जाता है। देखिए यानी कि यहाँ पर जो कीवर्ड्स हैं वो एक एक शब्द के होने चाहिए, ओके। अब दोस्तों अगला सेक्शन यहाँ आपको दिख रहा है, ठीक है। देखिए यहाँ लिखा हुआ है एड प्रॉपर्टी रिलीज, सबसे ऊपर लिखा है if this submission doesn't qualify for commercial stock section, यानी कि अगर कोई व्यक्ति अपने फोटोग्राफ्स को dreamstime.com पर फ्री में ऑफर करना चाहता है तो यहाँ पर क्लिक कर दे। डेफिनेटली आप फ्री में ऑफर नहीं करेंगे, आप तो पैसा कमाने आए हैं। कुछ ऐसे लोग होते हैं दोस्तों जो मॉडलिंग वगैरह की लाइन में जाना चाहते हैं, वो ये चाहते हैं कि भाई उनके फोटोग्राफ्स फ्री में भी इस्तेमाल हो जाए ताकि वो प्रसिद्ध हो जाए या फेमस हो जाए। वो चाहे तो यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं, लेकिन मैं समझता हूँ आप में से ज्यादातर लोग यहाँ पर पैसा कमाने आए हैं, तो इसको गलती से भी क्लिक नहीं करना है। उसके बाद नीचे लिखा है I upload this file exclusively for dreamstime.com, इसको आप जरूर क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर ये एक विंडो खुलेगी, इसको कंफर्म कर दीजिएगा, ठीक है। और अगर आपकी फोटोग्राफ एडिटोरियल टाइप है, यानी उसके अंदर कोई सेलिब्रिटी है या उसकी कोई न्यूज वैल्यू है, ठीक है, तो वो यहाँ पर आपने फिर क्लिक करना है। और यहाँ पर आप देखेंगे नीचे लिखा है this image is related to current news events, इसको सेलेक्ट कर लेना है। अभी हम दोबारा कमर्शियल पर चले जाएँगे, उसके बाद इस सेक्शन पर आ जाएँगे, जो भी यहाँ लिखा है उसको एज इट इज छोड़ देंगे। एक और चीज लिखी है कस्टम प्राइस, मैं ये रिकमेंड करूँगा कि आप अपनी तरफ से अपने फोटोग्राफ का प्राइस या रेट सेट मत करिए, ये आप dreamstime.com की ट्रेंड एक्सपीरियंस्ड मार्केटिंग टीम पर छोड़ दीजिए, ठीक है, कि वो आपके फोटोग्राफ्स को कितने रेट पर बेच पाएंगे, ठीक है। और उसके बाद सबमिट कमर्शियल पर क्लिक कर दीजिए। तो दोस्तों अब हमारा पहला फोटोग्राफ और उसकी डिटेल्स, डिस्क्रिप्शन, टाइटल वगैरह इस साइट के ऊपर अपलोड हो चुके हैं। अब हम जाके देखते हैं कि वो दिखता कहां पर है। देखिए सबसे ऊपर जहां लिखा है अंडर रिव्यू, यहां क्लिक कर देंगे। तो दोस्तों ये हमारी वो फोटो है जो हमने अपलोड की थी, ये उसकी डिटेल्स हैं, ठीक है। dreamstime.com ने इस पर्टिकुलर फोटो का एक आईडी भी इशू किया है, ये उसका आईडी नंबर है, ठीक है। ये हमारी फोटो कमर्शियल लाइसेंस के साथ ही ली जा सकती है, यानी कि जब तक कोई पैसे नहीं देगा ये वो खरीद नहीं पाएगा, इस्तेमाल नहीं कर पाएगा, ठीक है। यहाँ लिखा हुआ है, यहाँ पर डेट लिखी है जिस डेट को ये सबमिट की गई है इस साइट के ऊपर। और अगर हम चाहें तो इन सभी डिटेल्स को एडिट इमेज के ऊपर जाकर एडिट भी कर सकते हैं, जब मर्जी और जितनी मर्जी बार चाहे। और हर इमेज जो अपलोड आप करेंगे वो 24 घंटे तक अंडर रिव्यू रहती है, उसके बाद वो इस साइट के ऊपर बिकने के लिए अवेलेबल हो जाती है, कस्टमर्स को दिखने लगती है। अब मैं आपको यह सिखाऊंगा कि dreamstime.com के ऊपर आप अपने mobile phone में पड़े हुए वीडियोस को कैसे बेचेंगे। दोबारा से जहां ये अपलोड्स लिखा है यहां जाएंगे, ये जो प्लस का साइन है यहां क्लिक कर देंगे। आपके mobile phone पर गैलरी या फोटोज सेक्शन में जो भी वीडियोस हैं वो आपको दिखेंगे, उनमें से एक वीडियो आप सिलेक्ट कर लेंगे। आपको एक जरूरी जानकारी दे दूं दोस्तों, आप जो भी यहां पर वीडियो अपलोड करेंगे वो 30 सेकंड से ज्यादा लंबा नहीं होना चाहिए, ठीक है। मैं दोबारा से बोल देता हूं, जो भी वीडियो आप अपलोड करेंगे 30 सेकंड से ज्यादा लंबा नहीं होना चाहिए। अगर आप कोई ऐसा वीडियो अपलोड करना चाहते हैं जो बहुत अच्छा है लेकिन 30 सेकंड से ज्यादा लंबा है, तो उसे काट कर आप 30 सेकंड या उससे छोटा करेंगे तभी आप अपलोड कर पाएंगे, ठीक है। अब आप देख सकते हैं दोस्तों ये अपलोड हो रहा है। अब ये उस वीडियो की प्रोसेसिंग चल रही है। तो दोस्तों अब हमारा ये जो वीडियो है इसकी प्रोसेसिंग पूरी हो चुकी है। अब हम नीचे आके देखते हैं, यहां पर भी देखिए दिखा रहा है कि आप 7000 छोटे 30 सेकंड तक के वीडियोस dreamstime.com पर हर हफ्ते डाल सकते हैं दोस्तों, ठीक है। अब हम अपने इस वीडियो में भी डिटेल्स डालेंगे ताकि ये जल्दी से जल्दी बिक जाए, ठीक है। अब मैं अपने इस वीडियो के ऊपर ही एक बार क्लिक कर दूंगा। अब दोस्तों आप देख सकते हैं ये हमारा वीडियो है, यहाँ पर ड्रीम्स टाइम का वाटरमार्क लगा हुआ है, ठीक है। अब ये जो टाइटल और डिस्क्रिप्शन वगैरह है ये मैं आपको भर के दिखा देता हूं। आपका जो भी वीडियो होगा उसके हिसाब से आपने टाइटल डालना है, ठीक है। सबसे पहले टाइटल लिख दूंगा, मैं यहां टाइप कर दूंगा इंडियन मेल गिविंग ट्यूटोरियल, ठीक है दोस्तों। लेट से आप स्टूडेंट हैं, आपने अपना कोई वीडियो शूट कर रखा है किसी भी लोकेशन पर, तो आप उस हिसाब से अपना टाइटल डालेंगे, ठीक है। आप हाउसवाइफ हैं, कोई जॉब करते हैं या आप कहीं घूमने गए हैं उसका वीडियो है, तो आप उसी हिसाब से यहाँ पर टाइटल डालेंगे। उसके बाद नीचे डिस्क्रिप्शन लिख देंगे। जो भी वीडियो है 30 सेकंड का, उसमें जितनी भी डिटेल्स हैं वो आपने सारी यहाँ लिख देनी है डिस्क्रिप्शन के अंदर, ठीक है। उसी से आपका ये वीडियो ज्यादा से ज्यादा बिकेगा। उसके बाद जो नीचे वाला सेक्शन है, यहाँ लिखा है कैटेगरीज, ठीक है। आपके वीडियो को प्रोसेसिंग करने के दौरान dreamstime.com के सॉफ्टवेयर ने जो भी डिटेल्स चेक की वो यहाँ आपको दिखेंगी। अगर आपको ये डिटेल्स ठीक लगती हैं तो एज इट इज रखिए, या आप चाहें तो यहां से इनको बदल सकते हैं। अब देखेंगे इस सेक्शन में ये वाला हिस्सा छूटा हुआ है, ठीक है। यहां पर मैं कैटेगरी चूज कर लेता हूं पीपल, ठीक है, और सब कैटेगरी में मैंने चूज कर लिया मैन, ठीक है। उसके बाद नीचे आएंगे तो dreamstime.com के सॉफ्टवेयर ने पहले से ही हमें कुछ कीवर्ड्स यहां पर दिखा दिए हैं, motivation, earnings, about, information, tutorials, giving, male, Indian. हम चाहें तो यहां से कुछ और भी ऐड कर सकते हैं, जैसे मैं यहां डाल देता हूं कन्वर्सेशन, ठीक है। इस तरह से आप जितने भी कीवर्ड्स यहां पर ऐड कर सकते हैं दोस्तों। उसके बाद इस सेक्शन में आ जाएंगे। यहां पर देखिए पहले से कमर्शियल दिखा रहा है, यानी कि हमारा ये वीडियो सिर्फ बिकने के लिए है, ओके। और अगर आपके वीडियो में किसी तरह की कोई न्यूज है तो आप यहां पर एडिटोरियल पर क्लिक करके ये वाला सेक्शन सेलेक्ट कर लीजिएगा, जैसा मैंने आपको फोटो में भी चेक करके दिखाया था, ठीक है। अभी फिलहाल मैं दोबारा से कमर्शियल पर क्लिक कर दूंगा और नीचे आ जाएंगे और ये वाला सेक्शन एज इट इज छोड़ देंगे पहले की तरह, और उसके बाद सबमिट कमर्शियल पर क्लिक कर देंगे। अब हमारी वीडियो पूरी डिटेल्स के साथ इस साइट के ऊपर सबमिट हो चुकी है। अब वो हम जाकर देख लेते हैं। जहां ये अंडर रिव्यू लिखा है यहां क्लिक करेंगे तो दोस्तों सबसे ऊपर ये फोटोग्राफ दिख रही है जो थोड़ी देर पहले हमने डाली थी उसकी डिटेल्स के साथ में, उसके नीचे ये हमारी वीडियो दिख रही है, ठीक है, और ये उसकी डिटेल्स हैं, ओके। इसी तरह से आप जितने भी फोटोग्राफ्स या वीडियोस डालेंगे वो नीचे इसके दिखती चली जाएंगी। मैंने आपको जैसा दिखाया था, आप dreamstime.com के ऊपर एक हफ्ते में 7000 फोटोग्राफ्स, इमेजेस, वेक्टर्स, वीडियोस वगैरह डाल सकते हैं दोस्तों, ठीक है। जितनी ज्यादा फोटोज और वीडियोस अपलोड करेंगे उतने ज्यादा बिकने के चांस होंगे। अब दोस्तों मैं आपको यह दिखाता हूं कि dreamstime.com से आपकी दूसरी कमाई का तरीका क्या है, और वो है रेफरल के जरिए। आपको इस साइट के ऊपर एक रेफरल लिंक मिल जाएगा जो एक्सक्लूसिवली आप ही का होगा। आपने उस रेफरल लिंक को कॉपी करके अपने यारों दोस्तों या रिश्तेदारों के साथ शेयर कर लेना है, फेसबुक से, व्हाट्सएप से, एसएमएस से, ईमेल से, किसी भी तरीके से। जब वो लोग आपके इस रेफरल लिंक के जरिए इस वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन करेंगे और अपने फोटोज और वीडियोस को बेचेंगे तो वो अगले तीन साल तक जो भी कमाई करेंगे उसका 10% आपके अकाउंट में बैठे बिठाए आता रहेगा बिना कुछ किए। वो कैसे होगा चलिए दिखाता हूं। सबसे ऊपर जहां माई अकाउंट लिखा है यहां क्लिक कर देंगे, ये पेज खुल जाएगा। यहां लेफ्ट में सबसे नीचे जहां टूल्स लिखा है यहां क्लिक कर देंगे। उसके नीचे जहां लिखा है रेफरल प्रोग्राम यहां क्लिक कर देंगे तो दोस्तों ये पेज खुल जाएगा। यहां लिखा है योर रेफरल लिंक। ये देखिए दोस्तों आपका एक रेफरल लिंक होगा इस तरह का। आपने ये रेफरल लिंक यहां से कॉपी कर लेना है और ईमेल के जरिए, व्हाट्सएप के जरिए, फेसबुक के जरिए, एसएमएस के जरिए अपने यारों दोस्तों रिश्तेदारों से शेयर कर लेना है या फेसबुक वगैरह पर अलग अलग ग्रुप्स में डाल देना है। जो भी व्यक्ति आपके इस रेफरल लिंक को क्लिक कर कर dreamstime.com पर 100% Free में रजिस्टर करेगा और अपने फोटोग्राफ और वीडियोस वगैरह को अपलोड करेगा, वो जितनी भी कमाई करेगा दोस्तों, उसका 10% आपके अकाउंट में बैठे बिठाए तीन साल तक आता रहेगा। देखिए यहाँ लिखा हुआ है 10% from every sale purchase made in the next three years, यानी कि आपके रेफरल लिंक के जरिए जो भी व्यक्ति जितनी भी कमाई करेगा dreamstime.com के ऊपर, उसका 10% आपके पास आता रहेगा अगले तीन साल तक। आपने कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ बैठकर कमीशन खाना है, सिर्फ अपने रेफरल लिंक को ज्यादा से ज्यादा शेयर करके। और आप जो भी कमाई dreamstime.com से अपने फोटोग्राफ्स, वीडियोस वगैरह बेचकर करेंगे या रेफरल कमाई करेंगे, वो कैसे आपके भारतीय सेविंग बैंक अकाउंट में आएगी वो मैं आपको दिखाता हूं। देखिए वो आती है पेपाल के जरिए, ठीक है। अब पेपाल के जरिए पैसा आपके भारतीय सेविंग बैंक अकाउंट में कैसे पहुंचता है एग्जैक्टली वो दिखाता हूं। देखिए जहां ये डैशबोर्ड लिखा है यहां क्लिक कर देंगे और उसके बाद यहां नीचे आएंगे जहां लिखा है रिक्वेस्ट पेमेंट। जैसे ही हम रिक्वेस्ट पेमेंट पर क्लिक करेंगे हमारे पास एक ऑप्शन आ जाएगा, हमने वहां पर पेपाल की अपनी अकाउंट डिटेल्स डाल देनी है। पेपाल का अकाउंट दो मिनट में बनता है दोस्तों। पेपाल एक इंटरनेशनल पेमेंट गेटवे है। आप पूरी दुनिया से जो भी कमाई US डॉलर्स में करते हैं वो सुरक्षित आपके भारतीय सेविंग बैंक अकाउंट में पेपाल के जरिए पहुंचती है। पेपाल का अकाउंट कैसे बनता है दो मिनट में 100% Free, इसके बारे में मैंने एक वीडियो बनाकर यूट्यूब पर डाल रखी है। उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। आप जाकर दो मिनट में अपना पेपाल का अकाउंट बना लीजिए Free में। अभी मैं ये सजेस्ट करूंगा कि अभी आप Paypal account वगैरह बनाने के झंझट में मत पड़िए। सबसे पहले dreamstime.com से कमाई करना शुरू कीजिए, अपने फोटोग्राफ्स, अपने वीडियोस वगैरह बेचकर रेफरल के जरिए। जब आपकी अच्छी खासी कमाई dreamstime.com पर हो जाए तो आप पेपाल का अकाउंट बना लीजिएगा। आपका पैसा dreamstime.com से कहीं नहीं जाता है, 100% लेजिटिमेट भरोसेमंद साइट है। तो दोस्तों आपने देख लिया, बहुत आसान है, अपने खाली समय में एक बार प्रोसेस करके छोड़ देना है और उसके बाद ये आप उम्मीद रख सकते हैं कि आप कमाई करेंगे। इसके अलावा अगर आप एक फुल टाइम जॉब ढूंढ रहे हैं तो मैंने काफी वीडियोस बनाकर यूट्यूब पर डाल रखे हैं जिनमें मैंने फुल टाइम जॉब्स पाने की ट्रिक्स के बारे में बताया है। आठ दस वीडियो हैं सिर्फ, मैंने उनकी एक प्लेलिस्ट बना रखी है। उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूंगा, आप उन्हें भी देख लीजिए अगर आपके पास समय है। उनमें बताए हुए ट्रिक्स को फॉलो करके आपकी एक अच्छी फुल टाइम जॉब भी लग सकती है। तो ये थी video friends, thank you very much.